हाय फ्रेंड्स, आज हम आपको पेट्स यानी कि कैट्स और dogs को जो नहलाया जाता है उस ब्रश के बारे में आपको Review बता रहे हैं। ये ब्रश बहुत ही सिलिकॉन मेड और बहुत ही लाइट वेट है। इसमें तीन चार कलर के आपको मिल जाएंगे। हमने पिंक कलर का मंगवाया था, इसको हमने ऑनलाइन मंगवाया था। ये आपको पेट शॉप्स में भी मिल जाएगा इजीली और ये बहुत इजीली हैंडल इसका होता है। यहाँ पर देखिए इस तरीके से ओपनर रहता है जिसमें आप शैम्पू डाल सकते हैं। इसके बाद आप इसको क्लोज़ कर सकते हैं। तो जो भी पेट्स आपके रहते हैं वो हार्ड ब्रश यूज़ नहीं करना चाहिए उनकी स्किन के ऊपर, इसीलिए ये स्मूथ ब्रश बहुत अच्छा रहता है। ये देखिए हैंडल इसका बहुत अच्छा इन्होंने दिया हुआ है। जब आप शैम्पू डालने के बाद प्रेस करेंगे ना तो शैम्पू इसके इजीली झाग बनकर बाहर तक आ जाएगा और नहलाने में पेट्स को बहुत आसानी होती है। जब हम इसको नहलाएंगे डेमो बताएंगे। ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा फ्लिपकार्ट और अमेज़ॉन में। इसके रिव्यूज़ बहुत अच्छे हैं। तो हमने इसको फ्लिपकार्ट में ख़रीदा था। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इमेजेस हमने फ्लिपकार्ट से डाले हैं। इसका प्राइस 195 है, अराउंड 200 के करीब रहता है इंक्लूडिंग शिपिंग चार्जेस। तो ये ब्रश किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है हम आपको बताते हैं। तो यहाँ पर हम हमारे पेट को यानी कि कैट को नहला रहे हैं। तो इस ब्रश का हम पहली बार इस्तेमाल कर रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आप और भी पेट्स के बारे में जानकारी चाहते हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हम आपको यहाँ पर नए नए वीडियोस लाते हैं पेट्स के बारे में। तो ये देखिए इस ब्रश को हमने ओपन कर लिया है। इस तरीके से इजीली इसका कैप ओपन हो जाता है। तो हम इसके अंदर शैम्पू डाल रहे हैं। तो ये शैम्पू किस तरीके से यूज़ किया जाता है और कितना यूज़ किया जाता है इसका हमने अलग से वीडियो बनाया हुआ है। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाला है, आप चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए शैम्पू मैंने डाल लिया है। इसके बाद हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि ये जो शैम्पू है इसके अंदर जाकर ना रह जाए और ये झाग बनकर इजीली आ जाए ब्रश के बाहर। जब ये झाग बनकर आएगा तभी नहलाने में इजी यानी कि जो स्मूथ रहता है ब्रश के ऊपर वो झाग पेट्स के ऊपर आता है। ये ये देखिए झाग किस तरीके से निकल रहा है। इसको आप इस तरीके से बस हिला दीजिए ताकि झाग बाहर आ जाए। तो यहाँ पर देख सकते हैं हम हमारे कैट को ब्रश कर रहे हैं। अलग से आपको शैम्पू डालने की ज़रूरत नहीं है, हाथों से लेकर कैट्स के ऊपर मलने की ज़रूरत नहीं है। इसी में आपको टू इन वन काम हो जाएगा, यानी कि आप इसी में शैम्पू डाल सकते हैं और इसी ब्रश से आप अपने पेट्स को नहला सकते हैं। तो दोनों काम एक साथ हो जाएंगे। ये बहुत ईज़िली यूज़फुल पेट्स का शैम्पू और ब्रश है। आप हमारे वीडियोस चेक कर सकते हैं।
तो यहाँ पर देखिए हैंडल करने में भी ये आसानी रहती है। तो इसका जो हैंडल है वो हैंडल करने में बहुत आसानी रहती है। ये देखिए नहलाने के बाद कितनी अच्छी तरीके से ये सॉफ्ट और शाइनी हो जाते हैं हमारे पेट्स। अभी ठीक तरीके से सूखे नहीं हैं, फिर भी आप देख सकते हैं ये कितने सॉफ्ट और शाइनी हैं। तो यहाँ पर हमारे दो पेट्स हैं, तो दोनों को हमने नहलाकर सुखा लिया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.